माइक को चला करके मार दी, जिसके कारण देखिए मेरा यहाँ नाक पर चोट लगा, ये सर फट गया था मेरा। मना करने पर उन्होंने डीओ साहब कहे कि तुम सत्य हरिश्चंद्र के औलाद बनते हो, तरह तरह से जो है एक्सटॉर्शन कमीशन खाते हैं, वो हम पर आरोप लगाते हैं। तो अब हम हम टाडा के अपराधी थे, हमें, हमारे परिवार को, हमारे रिश्तेदारों को टॉर्चर किया, जैसे लगता है कि मैं दुनिया का सबसे बड़ा गुनाहगार मैं ही था। मैं पंद्रह दिन हॉस्पिटलाइज रहा हूँ, इलाज कराने के बाद मेरी, और बाद में उनके साथ आया हुआ आदमी माइक के स्टैंड से हमारा इसमें मार दिया, जिसके कारण अंदर जो है अंदरूनी चोट हो गई, आ, सिर में मार दिया, सिर में चोट लगा है। बचाव करना यदि मारपीट है तो मैं तो अपना बचाव किया, यदि ग्रामीण नहीं आते तो हम तो वहाँ से बच करके निकल भी नहीं पाते हैं। फरार हैं तो हम फिर आपके पास कैसे हैं? माननीय उच्च न्यायालय के द्वारा वरीय पदाधिकारी के लिए किया गया है, उनको तो अपना पद छोड़ करके चले जाना चाहिए। वरीय एसपी महोदय से तो पूछा गया है कि इस पीरियड में कितना एफआईआर हुआ और कितने पर बेरासी हुआ है। पुलिस तो ये भी आरोप हम पर लगा रही है कि तीन मंजिला मकान कैसे बना लिया है, ईडी में विभाग देगा, और हमारे विभाग के पदाधिकारी हम पर ईडी बैठाते हैं। खुद डीओ, दूसरा कौन, उनका एजेंट उनको फोन करके बुलाया था, उनका डीओ का एजेंट था और खुद जा करके ये गया है तो वो दबाव डाल रहे थे कि आपको जो बात कहा जाता है वो बात क्यों नहीं पूरा करते हैं आप। मेरे एक शिक्षक राकेश मिश्रा का सर फट गया, आ, उनका जो हाथ टूट गया, पैर टूटा। डीओ के द्वारा लाए गए गुंडे जो है वो हमारे शिक्षक को और हमें बुरी तरह से घायल कर दिया। ग्रामीणों के द्वारा हम शिक्षकों को बचाया गया, लेकिन सवेरे से ही उनके असूली एजेंट जो है विद्यालय का दौरा कर रहे थे। ये आरोप बेबुनियाद और बेहुदा किस्म का ये है।
नमस्कार, Muzaffarpur देख रहे हैं, मेरा नाम है उत्तम कुमार। देखिए, Muzaffarpur जिले के कुढ़नी प्रखंड क्षेत्र से एक मामला आया था, जहां जो है स्कूल के जो Head Master है उन पर जिला शिक्षा पदाधिकारी का जो है सर फोड़ देने का मामला सामने आया था। और अभी हमारे साथ बातचीत करने के लिए उस स्कूल के Head Master सर हैं, इनसे बातचीत करेंगे। क्या कुछ मामला है सर, आप पर आप आरोप लगाया गया था कि आपने जिला शिक्षा पदाधिकारी का जो है सर फोड़ दिया है।
ये आरोप बेबुनियाद और बेहुदा किस्म का ये है।
हम्म,
किसी वरीय पदाधिकारी के द्वारा सामान्य रूप से कार्य करने वाले पदाधिकारी Head Master पर यह लांछना लगाना बे, बे, बिल्कुल जो है निराधार है।
हम्म। अच्छा, उस घटना
मैं मैं उस दिन सामान्य दिनों की तरह कार्य कर रहा था, लेकिन सवेरे से ही उनके असूली एजेंट जो है विद्यालय का दौरा कर रहे थे।
हम्म, हम्म,
कभी विकास कार्य चल रहे हैं उस उसके लिए पैसे के लिए, कभी नाजायज़ सबमर्सिबल करने के लिए, इन तमाम चीज़ों के लिए उनके एजेंट सवेरे से ही विद्यालय में आकर के हमें डिस्टर्ब किए हुए थे। मैं तमाम लोगों को नकारते रहा। उस नकारने का फल हुआ कि उनका एजेंट जो है उन्हें फ़ोन कर दिया और वो अपनी पद और प्रतिष्ठा का ख्याल रखे बगैर अनन फनन में करीब तीन बीस के करीब में मेरे विद्यालय में आकर करके और विद्यालय को जो है पूर्ण रूपेण जो है डिस्टर्ब करने का कार्य किया है उन्होंने।
हम्म।
वो तो कहिए कि हम लोग का कर्म अच्छा था कि ग्रामीणों के द्वारा हम शिक्षकों को बचाया गया, नहीं तो डीओ के द्वारा लाए गए गुंडे जो है वो हमारे शिक्षक को और हमें बुरी तरह से घायल कर दिया।
हम्म। हम्म।
आ, आप देखे होंगे कि हम मेरे एक शिक्षक राकेश मिश्रा का सर फट गया, आ, उनका जो हाथ टूट गया, पैर टूटा और यदि ग्रामीण नहीं होते तो शायद हम लोग बच करके नहीं निकल पाते।
हम्म। ठीक कि, कितना पैसा का डिमांड किया गया था?
पचास हज़ार रुपये का।
कौन मांगा था?
उनका डीओ का एजेंट था और खुद जा करके ये गए हैं तो वो दबाव डाल रहे थे कि आपको जो बात कहा जाता है वो बात क्यों नहीं पूरा करते हैं आप।
हम्म। अच्छा किस मामले को लेकर मांगा जा रहा था?
इसी पर
किस चीज़ का मतलब पैसा था वो?
विद्यालय में जो विकास का कार्य चल रहा था उसके लिए और जो समरसेबुल लेने से इनकार किए उसमें क्या है कि मेरे इतना घाटा लग रहा है तो इसका भरपाई कौन करेगा?
हम्म। हम्म। कौन बोले बात?
खुद डीओ, दूसरा कौन? उनका एजेंट उनको फ़ोन करके बुलाया था।
हम्म। अच्छा एक बात बताइएगा जिस तरह से आप पर कार्रवाई हुई एफआईआर दर्ज हुआ वारंट जारी हुआ इश्तिहार चिपकाया गया ये सब काफ़ी तेज़ी में हुआ।
तो अब हम हम टाडा के अपराधी थे, क्योंकि एक शिक्षक जो है आ, के ऊपर मारपीट भी किया गया, ऊपर से उल्टा मारपीट का आरोप लगाया गया और आ, पुलिस प्रशासन और जो भी लोग जो हैं इस तरह से हमें, हमारे परिवार को, हमारे रिश्तेदारों को टॉर्चर किया, जैसे लगता है कि मैं दुनिया का सबसे बड़ा गुनाहगार मैं ही था।
हम्म।
पुलिस वरीय पदाधिकारी के प्रेशर में काम किया है।
हम्म।
इसके संदर्भ में मैं माननीय न्यायालय में अपना पक्ष रखा है। न्यायालय ने आ, हमारी बातों को गंभीरतापूर्वक सुना है और सुन कर करके हम पर पुलिस के द्वारा किए गए कार्रवाई पर माननीय उच्च न्यायालय ने संज्ञान लिया है और मुझे विश्वास है कि न्यायालय के द्वारा मुझे निश्चित रूप से न्याय मिलेगा।
हम्म। अच्छा जब आपने मना किया कि हमारे स्कूल में समरसेबल की आवश्यकता नहीं है उसके बाद क्या कुछ हुआ था उसको थोड़ा बताइए।
मना करने पर उन्होंने डीओ साहब कहा कि तुम सत्य हरिश्चंद्र के औलाद बनते हो और वहाँ पर चेतना सत्र में यूज़ किया हुआ माइक रखा हुआ था टेबल पर और वह टेबल पर चला हुआ रखा हुआ माइक माइक को चला करके मार दिया, जिसके कारण देखिए मेरा यहाँ नाक पर चोट लगा, ये सर फट गया था मेरा उस समय, घटना के समय।
हम्म। हम्म।
मैं पंद्रह दिन हॉस्पिटलाइज रहा हूँ। इलाज कराने के बाद मेरी और बाद में उनके साथ आया हुआ आदमी माइक के स्टैंड से हमारा इसमें मार दिया, जिसके कारण अंदर जो है अंदरूनी चोट हो गई।
हम्म।
आ, सिर में मार दिया, सिर में चोट लगा है। स, सारा हम इलाज कराए हैं, सारा मेरे पंद्रह दिन हम हॉस्पिटल में भर्ती रहे हैं।
अच्छा, आप पे जो आरोप लगाया गया है कि आपने मारपीट की है,
अरे शिक्षक क्या मारपीट करे, शिक्षक अपना बचाव बचाव करना यदि मारपीट है तो मैं तो अपना बचाव किया, यदि ग्रामीण नहीं आते तो हम तो वहाँ से बच करके निकल भी नहीं पाते हैं।
ग्रामीणों ने काफ़ी सहयोग किया है,
ग्रामीण ग्रामीण ही वही मेरा सत्कर्म जो था जो आगे आया, नहीं तो जिस तरह से इनके गुंडे आए थे डीओ के, तो जा हमारा अब देखिए ना किस तरह से मेरे स्टाफ का सर फटा हुआ, वो बचाना आया उसको, उस पर लोग आक्रामक हो गया, उसका सर फट गया।
तो ये भी कहा जा रहा है कि आप फरार हैं।
फरार हैं तो हम फिर आपके पास कैसे हैं, फरार कैसे हैं? जब पुलिसिया दबिश जो है, प्रशासनिक लोग जो है, पुलिस का दबिश बढ़ाए तो मैं न्यायालय के शरण में गया हूँ। बार बार न्यायालय के न्यायालय ने जो रास्ता दिखाया, न्यायिक न्यायिक प्रक्रिया में आकर के मैं आपके सामने हूँ। फरार कहाँ है?
हाई कोर्ट के द्वारा क्या कुछ कहा गया है?
हाई कोर्ट के द्वारा कहा गया है डीओ साहब को तो आ, ये, ये, ये उनका जो है मुखबिर कहा गया है।
हम्म।
इतनी भद्दी टिप्पणी माननीय उच्च न्यायालय के द्वारा वरीय पदाधिकारी के लिए किया गया है, उनको तो अपना पद छोड़ करके चले जाना चाहिए था। वो, वो ए, जो है वो असली एजेंट उनको कहा है। और आ, मैं वरीय एसपी महोदय से तो पूछा गया है कि इस पीरियड में कितना एफआईआर हुआ और कितने पर बेरासी हुआ है। उनको संबंध अगले डेट में देना है, उनको अपना हल्फनामा दायर करना है माननीय उच्च न्यायालय में।
अच्छा, लंबे समय से आप मतलब पढ़ाते हैं, आपके द्वारा कई बच्चे जो पढ़ाई करके आपके द्वारा जो है ऊंची ऊंची पदों पर गए होंगे, लेकिन इस घटना के बाद जब आपके घर पर इश्तेहार जो पुलिस के द्वारा चिपकाया गया, उस टाइम किस तरह की अनुभूति हुई थी, कितना बुरा लगा था?
इस इस दरमियान मेरे पढ़ाए हुए बच्चे इंग्लैंड, अमेरिका, जर्मनी, फ्रांस में भी हैं। मैं सरकारी सेवा में आने से पहले मैं कॉन्वेंट का शिक्षक था। उस समय बिहार यूनिवर्सिटी के तत्कालीन जितने भी प्रोफेसर, वाइस चांसलर, उनके बच्चे उस इंस्टीट्यूशन में पढ़ते थे। आज विश्व के ऊंचे ऊंचे पदों पर, डॉक्टर, इंजीनियर के पदों को, साइंटिस्ट के पदों पर कार्य कर रहे हैं। जब उन लोग को जब इसकी जानकारी मिली तो वो बहुत उनका किसी न किसी माध्यम से हमारे रिश्तेदारों के यहाँ, मेरे मित्रों के यहाँ फ़ोन आया, वहाँ से जानकारी मिली कि मेरे विद्यार्थी जो है काफ़ी मर्माहत है इस घटना से। मैं उन्नीस सौ चौरानवे से सरकारी सेवा में हूँ। मैं इसी शहर में उन्नीस सौ छियासी से शैक्षणिक कार्य कर रहा हूँ और इस दरमियान अच्छे अच्छे विद्यार्थियों को मैंने ये किया है। पुलिस तो ये भी आरोप हम पर लगा रही है कि तीन मंजिला मकान कैसे बना लिया है, ईडी में विभाग देगा।
हम्म।
तीन मज मैं जो जिस मक, जो मेरा आवास है, मैं नौकरी में आने से पहले उसको बनाया हूँ।
हम्म।
ट्यूशन कर कर करके मैंने उसको बनाया और सरकारी नौकरी में आने में तो मैं उसमें एक ईंट में नहीं जोड़ पाया। ये हमारी स्थिति है।
और हमारे विभाग के पदाधिकारी हम पर ईडी बैठाते हैं, जो रो, रोज़ खुद जो है तरह तरह से जो है एक्सटॉर्शन कमीशन खाते हैं, वो हम पर आरोप लगाते हैं कि हम हम पर ईडी बैठेगा।
अच्छा, न्यायालय पर कितना भरोसा है जिस तरह से आप
बैठ पूर्ण रूपेण पूर्ण रूपेण भरोसा है। न्यायालय से ही हमें न्याय मिला है, न्याय पर हमें पूरा भरोसा है और सत्य की सत्यमेव जयते, सत्य की जीत होगी।
हम्म। सब तुम्हें जयते। ठीक है, तो हमारे साथ वही जो प्रधान Head Master हैं और जो पहली बार ये CAMERA के सामने आए हैं और हमसे बातचीत की है, पूरी घटना को जो है ये बताया है कि किस तरह उस दिन क्या कुछ घटना हुआ है। तो बने रहिए आप हमारे साथ।
अपने सपनों के आशिया को दे एक नई पहचान माँ भवानी डेकोर प्राइवेट लिमिटेड के साथ, जो है ऑथराइज्ड डिस्ट्रीब्यूटर ऑफ
कजारिया देश की मिट्टी से बनी टाइल से देश को बनाते हैं।
और जहां मिलती है सभी प्रकार के Indian and imported granite marble sanitary एवं कोटा स्टोन का अनोखा एवं आकर्षक संग्रह।
माँ भवानी डेकोर प्राइवेट लिमिटेड मतलब a complete floor solutions.
New Zero Mile Dadar Road Muzaffarpur call double nine three four seven five three triple one.